असलाम आलेकुम दोस्तों गूट मॉर्णिंग सत्यकाल आदाब नमस्कार दोस्तों अभी सुबे के 7 बज़े हैं और मैं हूँ अभी यूई के जरफ में हम अपनी साइट पे हैं दोस्तों यहां काम करते हैं और यहां आज इतनी ज़्यादा बारिस हो गई कि आना जाना मुश्किल हो गया लोगों का और पुरा जिसका काम जाने पे काम पे ड्यूटी औगरा जाने में बहुत मुसीबत हो रही है और यहां पे अभी रोड बन रही हैं दोस्तों बिल्डिंग रेडी हो गई यह देखिए यह बिल्डिंग है हमारी और हमारी नहीं कंपनी की है इसमें हम काम करते हैं दोस्तों और इधा सारे इंट और रखे हुए हैं ताबों को गईरा यह रोड बनेगी साइड में आने ज और इस साइड में आपको मैं दिखाता हूँ कितनी ज्यादा इधर देखे ये आने जाने का रास्ता है पूरा पानी से ढख चुका है और वो सामने स्कूल है नेशनल स्कूल और ये सामने एक बिल्डिंग है ये बनके रेदिया हुगई थोड़ा मुड़ा काम इसमें बाकी है और ये एरिया जरप में है अजमान के पास और उदर उमल कुईन का जो जहन्दा दिख रहा है आपको वो उमल कुईन का सीन है वहाँ पर और इस साइड में में रोड है इस साइड में और यहाँ पी इतनी ज्यादा पारिस हो गई कि आपको मैं बता ने सकता है आपको दी द 43 मिनिट मुझे लग गया बस घुमा घुमा के लेके आया और यह इधर आफिस है अरबापका और कुछ लोग इधर खड़े होके हमारी कमपनी के बात कर रहे हैं लिप वगरा चलने का कुछ इंदिजाम कर रहे हैं अभी यह थ्री फ्लोर के उपर से का उपर से यह सीन दिखा रहा हूं आपको और मैं अभी सीडी से आए लीट भी बंद है दोस्तो इसलिए थोड़ा अभी मैं जा रहा हूं पंद्रा मंजल के उपर उपर का सेन दिखाता हूं यह ओपिस है और दोस्तो अभी टाइम हो रहा है साथ बचके दस मिनट सुबा के और मैं आए गया हूं भी पंद्रा मंजल फ्लोर उपर छट पे और यहां का सीन यहां से देखिए आप कैसा व्यू लग रहा है पीशे कितना पानी भरा हुआ यहां पर सामने पीशे जो बना हुआ है यह स्कूल है नेशनल इस्कूल जरफ में और यहां से बुर्ज खलीवा भी दिखता है दोस्तों लेकिन वह काफी दूर है तो बहुत कमती दिखता है हमारे कैमेरे में तो नहीं आएगा बादल भी कुछ शाय हुए है देखिए पूरा वाइट बादल है थोड़ा बाइक कैमेरे से दिखाता हूँ आपको क्या स्थीन है अच बहुत बारिस हो गया कसंतो बला दुबई में इतना बारिस दो साल मेरे को हो गया है यहां पर दु कि यह पूरा पानी है रोड पर अगे आप देख रहे हो ना उदर कुछ नहीं है उदर समंदर है दूसरी साइड का सीन दिखाता हूँ आप लोगों को यह देख यह जरब का सीन है दोस्तों यह सामने स्कूल है यह देखिए अभी जो मैं आपको बता रहा था कि रोड बन रही है कि बिल्डिंग वाला रोड बना रहा है चो बिल्डिंग यहां पर वो बना रहा है मैं रोड उस साइड है और यह रोड पärसनल रोड होंगी थै पार्किंग के लिए है यह सामने गारी खड़ी है ना सेम सेम ऐसे ही यहां पर बनेगी रोट यहां पर बनेगी और यह सामने बिल्दिंग बन रही है इब टीन ही वे कि रहना करना लगा हुआ है और यहां से आप वो सारजा एरबोर्ट में दिखाता हूं जो लाइटे दिख रहे है ना वाइड वाली ऊपर वो सारजा एरपोर्ट है यह से नहीं दिख रहा है और बुरुष का लिफाइस बिल्डिंग के आगे है वो भी नहीं दिख रहा है पादल चाहे होगे हैं और मैं आपको यह देखी यहां पर एसी रखी हुए सबसे टोप प्लोड पर हूँ न तो यहां पानी की तंकी है और इसी वगएरा है पूरा कनेक्शन हो चुका है विल्डिंग अभी रेडी नहीं हुए है बस इस महिने में जनवरी में साइट खलास हो जाएगा काम इसका और आपको ले चलता हूँ थोड़ा पानी में हो पानी हो गया बहुत चादा है यह मैं पूरा जो आप देख रहे हो ना यह पूरा थोड़ा आगी जाके अमल कुईन का सीन है और यह जो आप देख रहे हो जो जूम करके दिखाता हूँ यह एक कलर का जो बिल्डिंग पूरा दिख रहा है यह यूनिवर्सिटी अजमान का है दोस्तों अजमान की यूनिवर्सिटी है इस साइड में और यहाँ पर देखिए टंकी रखी हुई है यह गैस के टंकी दोस्तों यहाँ से पूरी बिल्डिंग में इतने भी सारे किचन है यहाँ पर पूरे किचन में सप्लाई होगा इस गैस टंकी से तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों को और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को फिर मिलते हैं किसी नेच्ट विडियों तब तक के लिए जय हीन खुदा हाफीज अपना ख्यार लखिए अपने फैमिली का ख्यार लखिए और यह देखिए इन लोगों से तो मिलाया नहीं यह हमारे पाकिस्तान से हैं दोनों भाई सा यहीं तराना बॉलिम अदले दोडा लाओड बजेगा यूपी वाला खाना बॉलिम